Hello dear students, welcome to our channel. Today we are going to discuss about intravenous therapy. जैसा कि पिछले दो लेक्चर्स में हमने अब तक इंट्रावीनस थेरेपी के बारे में पढ़ा है कि इंट्रावीनस फ्लूइड्स कैसे होते हैं, कौन कौन से सॉल्यूशंस होते हैं, कितने टाइप के सॉल्यूशंस होते हैं, हाइपोटोनिक क्या है, आइसोटोनिक क्या है, कोलोइड सॉल्यूशंस क्या हैं। उसके बाद हमने देखा था कि IV Tubing's क्या होती हैं, कैनुला क्या होता है, जो कैनुला होता है उसका गेज कैसे डिसाइडेड होता है, ठीक है, कौन सी कंडीशंस के अंदर कौन सा कैनुला हमें यूज करना है, ये हमने अब तक देख लिया है। फिल्टर्स क्या होते हैं, IV Tubing's क्या होती हैं, ठीक है, ये सारा कुछ हमने देखा। साथ में हमने देखा कि मैक्रो ड्रिप फैक्टर क्या है, माइक्रो ड्रिप फैक्टर है, मैक्रो Drip chamber है, माइक्रो Drip chamber है, पीडियाट्रिक जो सेट होता है, ब्यूरेट सेट होता है, उस ब्यूरेट सेट का ड्रॉप फैक्टर कितना होता है, ठीक है। तो ये सब हमने लास्ट क्लासेस के अंदर हमने पढ़ लिया है। आज की हमारी क्लास है, ठीक है, तो आज की क्लास में हम ये पढ़ेंगे आईवी साइट कैसे सेलेक्ट करते हैं, IV cannula है उसको कैसे इंसर्शन करना है, ये सारा कुछ हम आज की क्लास के अंदर देखेंगे। साथ ही साथ हम देखेंगे कि इन्फ्यूजन पंप्स क्या होते हैं, कैसे उनका फंक्शनिंग होती है, तो वो सारा कुछ हम आज की क्लास के अंदर देखेंगे। Let begin the class. Intravenous devices, आज की क्लास का हमारा सबसे पहला टॉपिक है इंट्रावीनस डिवाइसेस। तो इंट्रावीनस डिवाइसेस का मतलब है कौन कौन सी ऐसी डिवाइसेस हैं ऐसे when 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 के अंदर जिनको इंसर्ट करके हम क्या कर सकते हैं, कोई भी ड्रग, कोई भी फ्लूइड है, कोई भी सॉल्यूशन उसको एडमिनिस्टर कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसी कौन कौन सी डिवाइसेज है उनके बारे में स्टडी करते हैं। तो फर्स्ट वन है needleless infusion devices. Needleless infusion devices के अंदर आप जैसे कि इमेज में देख पा रहे हैं, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं कैनुला डाला हुआ है। तो कैनुला होता है उसके अंदर क्या होता है, स्टाइलेट होता है, ठीक है, एक निडल होती है, उसको जब हम कैनुला को प्रिक कर रहे हैं, ठीक है, जब हम स्किन के ऊपर एक सेलेक्टेड स्किन साइड के ऊपर हम क्या कर रहे हैं, कैनुला को प्रिक कर रहे हैं, उस टाइम पे उसको हम यूज करते हैं सिर्फ, ठीक है, वो कि कैनुला के अंदर होती है, उसके ऊपर क्या होती है, कैनुला की जो प्लास्टिक प्लास्टिक की कवरिंग होती है, ठीक है। जैसे ही निडल प्रिक होती है, ब्लड है वो पीछे की तरफ हमें दिखाई देता है, बैकफ्लो होकर के जो ब्लड है हमें पीछे की तरफ इंस्टिलेट के अंदर अगर हमें पीछे की तरफ ब्लड दिखाई देता है, हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इंस्टिलेट को थोड़ा पीछे कर लेते हैं ताकि वेन है वो काउंटर ना हो, और आगे जो प्लास्टिक का जो बचा हुआ पार्ट था, जो कैनुला की जो शीट थी उसके ऊपर था, ठीक है, उसको हम क्या करते हैं, इंसर्ट कर देते हैं। तो इसका मतलब है कि वहां पर हमने निडल को नहीं छोड़ा है। निडल डिवाइस कौन सी थी, ये निडल है, needleless needleless डिवाइस है, ठीक है। इसमें क्या है, निडल का हमने सिर्फ यूज कहाँ किया है, एक प्रिक करने के लिए किया है, ठीक है, एक एंट्री बनाई है हमने सिर्फ स्किन और वेन के अंदर, ठीक है, उसके लिए हमने सिर्फ निडल का यूज किया था जो कि कैनुला के अंदर अवेलेबल थी। उसके बाद हमने उस निडल को निकाल के बाहर रखा है, ठीक है। तो ये क्या है, needleless infusion device होती है, ठीक है। और ये इस नीडललेस, इसके अंदर क्या होता है, मोस्ट कॉमनली ये वन वे होते हैं। वन वे का मतलब है इसमें और भी कोई और कोई एक्स्ट्रा पोर्ट नहीं होता कि जहाँ से आप बहुत सारी मेडिकेशन दे सको। इसमें सिंगल पोर्ट होता है, यहाँ पर जो इमेज में दिख रहे हो आप पोर्ट होता है। नॉर्मली जो व्हाइट कलर का जो स्टॉपर लगा हुआ है इसकी, इस पोर्ट का भी यूज करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, बट ये सिर्फ आईवी पुशेज के अंदर ही काम आ सकता है, बाकी इसमें इससे आप इन्फ्यूजन है वो इन, जो फ्लूइड है उसको एडमिनिस्टर नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये कंटामिनेशन को प्रिवेंट करते हैं। वन वे होने के कारण इनमें कंटामिनेशन होने के चांसेस बहुत ही रेयर होते हैं।
नेक्स्ट वन है intermittent infusion device. Intermittent infusion devices के अंदर क्या होता है, intermittent infusion devices होती हैं। नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली हम क्या करते हैं, कैनुला लगा करके छोड़ दिया जाएगा। जो intermittent infusion device है उसकी बता रहा हूँ। नॉर्मली इसमें क्या होगा, जो IV cannula है उसको लगा करके छोड़ दिया जाता है और जब जब हमें कोई भी मेडिकेशन है उसको एडमिनिस्टर करना है तब हम उस कैनुला के थ्रू वो एडमिनिस्टर जो मेडिकेशन है उसको हम क्या कर सकते हैं, एडमिनिस्टर कर सकते हैं। जैसा कि आप हम, हम हमारी डे टू डे लाइफ के अंदर हम हमारे घरों के आसपास, हमारे पड़ोसियों के आसपास हम ये देखते हैं कि वो क्या करते हैं, कैनुला हॉस्पिटल से लगवा के आ जाते हैं और बाद में क्या करते हैं, घर पे या उनके आसपास कोई भी नर्सिंग नर्सिंग ऑफिसर होता है वो क्या करता है, उनको पर्टिकुलर टाइम पीरियड के ऊपर मेडिकेशन है, जैसे मान लीजिए कोई मेडिकेशन है वो बीडी लगनी है तो सुबह शाम वो उस कैनुला के थ्रू उस मेडिकेशन को उससे जो भी नर्सिंग पर्टिकुलर नर्सिंग ऑफिसर होता है उनके नियर बाई उनसे वो क्या कर सकते हैं, एडमिनिस्टर करवा लेते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, एक intermittent infusion device है, intermittent infusion device है जो कि आईवी पुश करने के काम में लिया जाता है। Intermittent infusion devices के अंदर हमें ध्यान रखना है कि इनकी पेटेंसी को मेंटेन रखने के लिए नॉर्मली क्या होगा, आपने मेडिकेशन एडमिनिस्टर की उसके बाद आप स्टॉपर लगाकर ये कैनुला को क्या कर दोगे, ब्लॉक कर दोगे, स्टॉप कर दोगे, ठीक है। जिससे क्या होगा, आपका जो ब्लड है उसका बैकफ्लो कर, जो ब्लड है उसका बैकफ्लो बाहर नहीं आएगा। अब क्या होगा, जैसे जो ब्लड था, जो उस कैनुला के अंदर जो ब्लड था वो क्या हो जाएगा, जम जाएगा, उसका क्लोट बन जाते हैं, ठीक है। उसके अंदर वो ब्लॉक कर देते हैं, वो ब्लड क्या करेगा, कैनुला को ब्लॉक कर देगा। अब जिससे क्या होगा, आप जैसे ही नेक्स्ट टाइम मेडिकेशन एडमिनिस्टर करोगे तो वो मेडिकेशन है वो एडमिनिस्टर नहीं हो पाएगी। तो इसलिए हमें क्या करना होता है, इसलिए हमें ध्यान रखना होता है कि जो भी intermittent infusion devices है उनकी पेटेंसी मेंटेन रखने के लिए हमें क्या करना होता है, कुछ एक टाइम इंटरवल के पर्टिकुलर टाइम इंटरवल के ऊपर हमें क्या है, एक से दो एम एल नॉर्मल सलाइन उसके अंदर पुश करके उस क्लॉट को या जो ब्लॉक हुआ है उस ब्लॉक को हमें बार बार खोलना है। और उसके बाद जब भी हम मेडिकेशन एडमिनिस्टर कर रहे हैं उससे पहले हम कैनुला को फ्लश करेंगे दो एम एल दो एम एल नॉर्मल सलाइन के साथ। उसके बाद हम मेडिकेशन दे देंगे दे देंगे और मेडिकेशन देने के बाद अगेन हम क्या करेंगे, इसमें टू एम एल वाटर से हम कैनुला को फ्लश करेंगे ताकि कैनुला है वो ब्लॉक ना हो। और ताकि हम और साथ के साथ हमें क्या करना है, एक पीरियोडिक पीरियोडिकली एक टाइम इंटरवल, पर्टिकुलर टाइम इंटरवल के दो से तीन घंटे के बाद हमें क्या करना है, हर बार एक से दो एम एल हमें नॉर्मल सलाइन उसके अंदर पुश करना है ताकि उसकी पेटेंसी है वो क्या रहे, मेंटेन रह सके। तो ये है एक intermittent infusion device. Next one है electronic infusion device है। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं electronic infusion devices हैं। बहुत सारे लोगों ने हॉस्पिटल में काम करते टाइम देखा होगा कि काफ़ी सारे पेशेंट्स क्रिटिकल केयर यूनिट्स के अंदर पेशेंट होते हैं उनके ऊपर एक ही पेशेंट के ऊपर बहुत सारे इन्फ्यूजन पंप्स है वो लगे हुए रहते हैं और उनके थ्रू उस पर्टिकुलर पेशेंट के अंदर क्या होता है, मेडिकेशन है वो एडमिनिस्टर कंटिन्यूसली चलती रहती है। तो इसमें देखिए जो electronic IV infusion devices है वो क्या करते हैं, ये पर्टिकुलर रेट से एक प्री डिसाइडेड रेट होती है। इसमें क्या देखिए आप इमेज में देखिए, यहाँ पर एक स्क्रीन है और उस स्क्रीन उस स्क्रीन के ऊपर हम क्या करेंगे, पर्टिकुलर रेट है और जो भी इन्फ्यूजन की रेट है उसको हम क्या, फ्लो रेट है उसको हम क्या कर देते हैं, पहले ही डिसाइड कर देते हैं। और उसके बाद इसी फ्लो रेट से ये इन्फ्यूजन डिवाइस क्या करता है, पेशेंट के अंदर जो भी पर्टिकुलर हमारी जो मेडिकेशन है, जो भी हमारा सॉल्यूशन है उसको क्या करता रहता है, कंटिन्यूसली उसको एडमिनिस्टर करता रहता है। नॉर्मली जो सिरिंज पंप होते हैं, जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, ये एक सिरिंज इन्फ्यूजन पंप है, ठीक है, सिरिंज इन्फ्यूजन पंप है जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। अगर आपसे कोई ये इमेज देख के पूछे कि ये क्या है, तो ये है एक Syringe infusion pump. Syringe infusion pump होता है वो क्या कर, उसमें क्या किया जाता है, जो भी कम अमाउंट में मेडिकेशन होती है, कम अमाउंट में जो मेडिकेशन होती है, मान लीजिए 24 घंटे में 50 एम एल ही लगनी है, तो वो हम क्या करेंगे, ये सिरिंज इन्फ्यूजन डिवाइसेस के थ्रू हम देंगे, ताकि एक कैलकुलेटेड अमाउंट के अंदर हम पेशेंट के अंदर जो मेडिकेशन है वो एडमिनिस्टर कर सके। बहुत ही जो क्रिटिकल मेडिकेशन होती है, जैसे डोपामीन है, डोबुटामीन है, ठीक है, एड्रेनलिन है, नॉर एड है, ये नॉर एड्रेनलिन है, ये सारी medication infusion syringe infusion pump के थ्रू एडमिनिस्टर की जाती है, ठीक है। इस सिरिंज इन्फ्यूजन पंप में क्या किया जाता है, एक सिरिंज है उसको पूरी तरह से फिल किया जाता है, जो भी पर्टिकुलर आपकी मेडिकेशन है उस मेडिकेशन, जैसे कि आप कर्सर पे देख सकते हैं, जो मेडिकेशन है उसमें सिरिंज में फिल की गई, उसके बाद उसको क्या किया गया, इन्फ्यूजन पंप के ऊपर अटैच किया गया और पर्टिकुलर जो रेट डिसाइड करनी थी स्क्रीन के ऊपर इन, इन बटन्स का यूज करते हुए क्या किया गया, जो पर्टिकुलर रेट अपन को डिसाइड करनी है, जिस रेट के थ्रू अपने को क्या करना है, पेशेंट के अंदर एडमिनिस्टर करना है, उस रेट को हमने क्या किया, एडमिनिस्टर डिसाइड किया और उसके बाद इसको स्टार्ट किया। जिसके बाद क्या हो गया, कंट्रोल्ड रेट के साथ जो पर्टिकुलर रेट आपने डिसाइड किए स्क्रीन के ऊपर, उस पर्टिकुलर रेट के साथ ये क्या, ये जो सिरिंज इन्फ्यूजन पंप है वो क्या करेगा, उसी पर्टिकुलर रेट के थ्रू रेट के साथ पेशेंट के अंदर वो पर्टिकुलर मेडिकेशन उसका एडमिनिस्टर करता रहता है। नेक्स्ट वन है, ये देखिए सिरिंज इन्फ्यूजन पंप, जैसा कि स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हो, ये एक स्क्रीन होती है जिसके ऊपर अपन जो भी मेन्यू जो भी मैनुअल्स होते हैं वो सारे आते हैं, ठीक है। साथ के साथ ये सारे बटन हैं। यहाँ पर एक सीरिंज अटैच करने का पोर्ट दिया हुआ है जहाँ से सीरिंज को अटैच किया जाता है, और इस कंबाइंड इस डिवाइस को कंबाइनली कंप्लीटली हम क्या कहते हैं, सिरिंज इन्फ्यूजन पंप। अगर आपके पास अगर नॉर्सेट मेन में अगर इमेज बेस्ड क्वेश्चन आता है, ऐसा कोई इमेज आती है तो आप ये क्वेश्चन सही कर सकते हैं, इसका नाम है syringe infusion pump. Next one है patient control analgesia pump. Patient control analgesia pump जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, इसमें क्या होगा, एक इन्फ्यूजन पंप होगा, पर्टिकुलर इन्फ्यूजन पंप होगा, जिसके अंदर क्या होगी, जो भी पर्टिकुलर जो अकॉर्डिंग टू डॉक्टर जो भी डॉक्टर ने प्रेस्क्राइब की हुई है, पर्टिकुलर हेल्थ केयर प्रोवाइडर ने जो मेडिकेशन है, जो एनाल्जेसिक मेडिकेशन प्रेस्क्राइब की हुई है, वो मेडिकेशन हम अटैच करके रखते हैं, ठीक है। अटैच करने का मतलब उसको डाइल्यूट करके हम सिरिंज सिरिंज इन्फ्यूजन पंप में लगा के रखते हैं। और पेशेंट कंट्रोल, पेशेंट कंट्रोल से नाम से हमें पता लग रहा है कि इसका पूरा कंट्रोल हम पेशेंट को दे देते हैं। इसमें हम ये सेट करेंगे कि जब भी पेशेंट लेगा तो एक जो पर्टिकुलर डोज है, जो पर्टिकुलर डोज हमने पहले से सेट करके रखी है, उसी डोज के अंदर मेडिसिन ले सकता है। ऐसा नहीं है कि हैवी डोज के अंदर मेडिकेशन ले लेगा, ठीक है। इसमें हम खुद ऑपरेट करेंगे, खुद इसमें पहले से सेट करके रखेंगे डोज है उसका, डोज डोज की कैलकुलेशन करके पूरा सेट करके रखेंगे। पेशेंट सिर्फ इसको मेडिकेशन एडमिनिस्टर जब करनी होगी तब पेशेंट इसको ऑन करेगा और उससे एडमिनिस्टर मेडिकेशन एडमिनिस्टर करेगा और वापस से इसको ऑफ कर देगा। तो ये होता है पेशेंट कंट्रोल्ड एनाल्जेसिया। ये पूरी तरह से पेशेंट के कंट्रोल में होता है, लेकिन इसके जो मेजर कंट्रोल्स होते हैं, मेजर कंट्रोल्स का मतलब है जो डोज की कैलकुलेशन होती है वो नर्सेज के पास होती है, और नर्सेज जो भी डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन है उसके उसमें जो भी डोज दी गई है, जो भी रूट दिया गया है, उसी रूट के थ्रू, मतलब फाइव आर जो भी पेशेंट के राइट्स थे उनका फॉलो करते हुए जो भी ड्रग्स है उसको एडमिनिस्टर किया जाता है।
नेक्स्ट वन है, जैसा कि नोट, इस नोट के अंदर ये बताया गया है कि जो भी मेडिकेशन हम किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का यूज करते हुए दे रहे हैं, जैसे कि आप ये स्क्रीन पे देख सकते हैं कि एक सिरिंज इन्फ्यूजन पंप है, एक इन्फ्यूजन पंप है, वो दिखाया गया है, ठीक है। तो इसमें क्या बताया गया है नोट में देखिए, check the electronic infusion devices frequently, although these device are electronic they they does not ensure they are infusing solution और मेडिकेशन एक्यूरेटली। मतलब सीधी बात यह है, इसमें यह बताया गया है इस पॉइंट के अंदर कि ये जो इन्फ्यूजन डिवाइस है वो सारी की सारी क्या है, इलेक्ट्रॉनिक है, मशीन है, ठीक है। इसको नहीं पता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, इसको जिस जिस डायरेक्शन में आपने इसको लगाया है ये पर्टिकुलरली उसी डायरेक्शन के अंदर काम करती रहेगी। हो सकता है इसके अंदर कोई अचानक से खराबी आ जाए और ये स्टॉप हो जाए। तो हमें क्या करना है, एज ए नर्स हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी जब भी हम किसी इन्फ्यूजन पंप के patient, infusion pump attach patient के साथ डील कर रहे हैं, केयर प्रोवाइड कर रहे हैं उस पेशेंट को, तो उस समय हमारी जो नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी वो ये रहेगी कि हमें क्या करना होगा, बार बार हमें इन्फ्यूजन डिवाइसेज को, ये जो भी इलेक्ट्रॉनिक इन्फ्यूजन डिवाइसेज है, इन सारी इलेक्ट्रॉनिक इन्फ्यूजन डिवाइसेज को हमें क्या करना होगा, बार बार चेक करना है। बार बार चेक क्यों करना है, बार बार चेक कर ये इसलिए करना है क्योंकि ये मशीन है, इसको नहीं पता है कि क्या करना है क्या नहीं करना, जो आपने सेट किया है ये वो करती रहेगी। हो सकता है इसमें कोई भी खराबी आ जाए तो ये स्टॉप भी हो सकती है। तो हमें क्या करना है, बार बार चेक करके ये देखना है कि जो डोज या जो भी रेट हमने डिसाइड की थी क्या उसी रेट से इन्फ्यूजन पंप चल रहा है, क्या इन्फ्यूजन पंप चल रहा है नहीं चल रहा। सबसे पहला सवाल तो यही आ जाएगा कि क्या इन्फ्यूजन पंप चल रहा है कि नहीं चल रहा। हो सकता है कोई भी इलेक्ट्रिक सप्लाई नहीं थी और आपका इन्फ्यूजन पंप है वो चार्ज नहीं था और इन्फ्यूजन पंप बंद हो गया, पेशेंट को नो रेट चल रहा है, पेशेंट चला गया, पता ही नहीं चला, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, हमें नर्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी की हमें बार बार जो भी इलेक्ट्रॉनिक इन्फ्यूजन डिवाइसेज है उनको हमें चेक करना है, क्योंकि इन इन्फ्यूजन डिवाइसेज को ये नहीं पता होता कि इनके अंदर कौन सी मेडिकेशंस होती हैं, ठीक है। जो भी लाइफ की क्रिटिकल मेडिकेशंस है, जो लाइफ सेविंग मेडिकेशंस है, वो सारी मेडिसिन हम इन डिवाइसेज के थ्रू देते हैं, क्योंकि उनको एक कॉन्स्टेंट अमाउंट के अंदर पर्टिकुलर रेट से दिया जाना प्रस्तावित होता है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, बार बार इन्फ्यूजन डिवाइसेज को चेक करना है, देखना है कि ये चल रही है कि नहीं चल रही, चल रही है तो जो जो रोड जो जो रेट और जो फ्लो रेट हमने डिसाइड की थी जब इसको स्टार्ट किया था, क्या उसी रेट से चल रही है, ठीक है, क्या इन्होंने कुछ गड़बड़ तो नहीं की है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें बार बार चेक करनी है, बार बार हमें इनको मॉनिटर करके रखना है और कांस्टेंट ऑब्जर्वेशन के अंदर ही हमें पेशेंट को ये चीज़ें अटैच करनी है, एडमिनिस्टर करनी है। नेक्स्ट वन है latex allergy. Latex allergy का मतलब है कि कुछ कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं या पर्टिकुलर पेशेंट्स के अंदर क्या होता है, लेटेक्स रबर, रबर से क्या होती है, एलर्जी होती है, ठीक है। जैसे ही आप कोई भी रबर पार्टिकल्स या कोई भी रबर सब्सटेंस उन पेशेंट्स के साथ डील करते समय यूज करोगे तो वो क्या करेंगे, आपको एलर्जिक रिएक्शन है वो शो करते हैं। तो हमें जब भी हम किसी पेशेंट के साथ डील कर रहे हैं तो उसकी हिस्ट्री कलेक्शन के अंदर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि हमें उसकी हिस्ट्री कलेक्शन के अंदर हमें ये देखना है कि क्या पेशेंट को कोई एलर्जिक रिएक्शन तो नहीं है, क्या पेशेंट को कोई लेटेक्स से रिलेटेड कोई एलर्जिक रिएक्शन या कोई एलर्जी की हिस्ट्री तो नहीं है। हमें जब भी हम पेशेंट की हिस्ट्री कलेक्ट कर रहे हैं तो उस समय हमें ध्यान रखना है कि हम लेटेक्स से एलर्जी के बारे में पेशेंट से जरूर पूछेंगे, ठीक है। क्यों पूछेंगे? क्योंकि हम जो भी बहुत सारे डिवाइसेज, जो भी कंज्यूमेबल और कंज्यूमेबल आइटम्स आते हैं हमारे, जैसा कि कैथेटर आता है, IV Tubing's होती है, IV कैनुलाज होते हैं, इन्फ्यूजन डिवाइसेज होती हैं, सीरिंज होती हैं, ये सारी क्या होती है, रबर से लेटेक्स से बनी हुई होती हैं। तो इनके अंदर क्या होता है, कहीं ना कहीं इनको बनाने के अंदर, इनके मैन्युफैक्चर में कहीं ना कहीं लेटेक्स का यूज किया जाता है और हमें ये लेटेक्स का यूज किया है, अगर आप इनका यूज करते हुए पेशेंट को ट्रीटमेंट करोगे, पेशेंट को केयर प्रोवाइड करेंगे, तो हो सकता है किसी पेशेंट को अगर लेटेक्स से एलर्जी है तो उसके अंदर ये एलर्जिक रिएक्शन डेवलप हो सकते हैं। तो हमें क्या करना है, जब भी हम हिस्ट्री कलेक्ट करेंगे तो हमें पेशेंट से पूछना है कि क्या आपको लेटेक्स से एलर्जी तो नहीं है। और मान लीजिए किसी पेशेंट को लेटेक्स से एलर्जी है तो उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना है, लेटेक्स फ्री जो IV सप्लाईज आती हैं उनका यूज़ करते हुए हमें पेशेंट को केयर प्रोवाइड करनी है, ताकि हम हमारे पेशेंट को latex allergy से क्या कर सकें, बचा सकें। I hope मेरे द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा लेक्चर आपको समझ में आ रहा होगा, या मेरे द्वारा जो भी क्लासेस प्रोवाइड की जा रही है इस यूट्यूब चैनल के ऊपर वो आपको समझ में आ रही होंगी। प्लीज़ अगर किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, ठीक है। कोई भी क्वेरी है किसी भी क्लास से रिलेटेड प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं डेफिनेटली उसका आंसर करूँगा। नेक्स्ट है selection of peripheral IV site. Selection of peripheral IV site, selection of IV site सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, कई बार क्वेश्चन आता है कि एम्स वगैरह जो एग्जाम्स होती हैं उनके अंदर पूछा जाता है कि कॉमनेस्ट इन्फ्यूजन जो भी पेरिफेरल IV साइट है वो कौन सी होती है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो जब सबसे पहले हम बात करते हैं इसके अंदर की IV साइट होती है, IV साइट वो साइट है जहाँ से हम क्या करेंगे, कैनुला इंसर्ट करेंगे और जो भी सॉल्यूशन, जो भी डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब मेडिकेशन है, जो भी सॉल्यूशंस है, ठीक है, उन सॉल्यूशंस को हम क्या करेंगे, एडमिनिस्टर करते हैं, वो एक हमारी IV साइट होगी। तो इसमें देखिए जो सबसे पहला जो पॉइंट है वो यही कहना चाह रहा है कि जो हमारी हाथ की जो वेन है, हाथ की, फोर आर्म की और एंटीक्यूबिटल फोसा, मतलब ये वाला एरिया, ये वाला मैं पाम का एरिया, ये वाला एरिया मतलब रिस्ट से लेके एल्बो जॉइंट के बीच का एरिया और जो एंटीक्यूबिटल फोसा उसके अराउंड का जो भी एरिया है वो एरिया क्या है, सबसे बेस्ट होता है। एडल्ट पेशेंट्स के लिए सबसे बेस्ट एरिया होता है, ठीक है, जो IV cannula insert कर, इंसर्ट करने के लिए बहुत ही मोस्ट कॉमनली जो यूज किया जाता है और प्रीफर्ड साइट होती है, ठीक है। पाम के ऊपर बैक साइड और सरफेस ऑफ पाम पे भी कैनुला उसको इंसर्ट किया जाता है। लोअर एक्सट्रीमिटी, ध्यान रखने की बात यहाँ पे ये है कि अपर आर्म के अंदर हम क्या कर सकते हैं, मोस्ट प्रीफर्ड साइट होती है, कौन कौन सी होती है, बैक ऑफ द आर्म, ठीक है, मतलब हैंड हो गया, फोरआर्म हो गई और एंटीक्यूबिटल फोसा के अराउंड का जो भी एरिया है वो सारा बेस्ट एरिया है एडल्ट के अंदर आईवी लाइन इंसर्ट करने का या फिर IV cannula इंसर्ट करने का। लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के अंदर हमें यूज नहीं करना है, मोस्ट कॉमनली जहां तक हो सके, जहां तक पॉसिबल हो हमें अपर एक्सट्रीमिटीज़ का यूज करना है, लोअर एक्सट्रीमिटीज़ का यूज हमें नहीं करना है, क्योंकि अगर लोअर एक्सट्रीमिटीज़ है वो एडल्ट के लिए सूटेबल नहीं है। वो एडल्ट के लिए सूटेबल इसलिए नहीं है क्योंकि वहां पे क्या होता है, रिस्क ऑफ थ्रोम्बस फॉर्मेशन, वहां पर थ्रोम्बस के फॉर्मेशन का बहुत ज़्यादा रिस्क होता है, ठीक है। और हो सकता है साथ ही साथ जो आप पर्टिकुलर मेडिकेशन दे रहे हो वो मेडिकेशन इंट्रावीनस के अंदर ना जा करके जो बॉडी के कंपार्टमेंट्स हैं उनके अंदर चली जाए, ठीक है। मेडिकेशन है वो, क्योंकि हो सकता है किसी भी रीजन की वजह से, डिजीज कंडीशन की वजह से वहाँ का जो वेनस रिटर्न है वो प्रॉपर नहीं था, और प्रॉपर नहीं होने की वजह से जो मेडिकेशन है उसके इफेक्ट हमें नहीं मिल रहे हैं, बार बार वेनस स्टेसिस हो रहा है और वेनस स्टेसिस की वजह से वहाँ पे क्या हो सकता है, थ्रोम्बस फॉर्मेशन हो सकता है। तो हमें क्या करना है, एडल्ट पेशेंट के लिए कभी भी जहाँ तक पॉसिबल हो वहाँ तक हमें फोरआर्म जो अपर आर्म है, अपर एक्सट्रीमिटीज़ है, उन्हीं का यूज करना है, ठीक है। लोअर लोअर एक्सट्रीमिटीज़ का यूज नहीं करना है, क्योंकि लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के अंदर हो सकता है कि पेशेंट के अंदर थ्रोम्बस फॉर्मेशन का रिस्क होता है। साथ ही साथ क्या होता है, जो मेडिकेशन है वो ऐसे एरियाज के अंदर चली जाती है, लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के अंदर बहुत सारे ऐसे एरियाज होते हैं जहाँ का वेनस रिटर्न बहुत कम होता है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए आपकी पर्टिकुलर मेडिकेशन अगर उस वेनस उस पर्टिकुलर जो एरिया है जहाँ का वेनस रिटर्न कम है उस वेनस एरिया के अंदर अगर चली जाती है तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, वहाँ पर एडिमा वगैरह होंगे, टिश्यू रिएक्शन शो होंगी, साथ के साथ हो सकता है आपकी मेडिकेशन उसका कोई इफेक्ट ना आए। तो इसलिए हमें क्या करना है, अवॉइड करना है एडल्ट के अंदर लोअर एक्सट्रीमिटीज़ के अंदर कैनुला इंसर्ट करना, ठीक है। नेक्स्ट वन देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्रीफर्ड साइट है, देखिए मोस्ट कॉमन एंटीक्यूबिटल एरिया के आसपास जो वेन है, देखिए मीडियन क्यूबिटल वेन है, बेसिलिक वेन है, सिफेलिक वेन है, इन वेन्स के ऊपर हम कैनुला इंसर्ट कर सकते हैं। मोस्ट कॉमनली जो ब्लड सैंपल्स लिए जाते हैं लेबोरेटरी टेक्नीशियंस के द्वारा या लेबोरेटरी पर्सन्स के द्वारा, वो बहुत बहुत कॉमन साइट है, यहीं से लिए जाते हैं। उसके बाद अगर आप आगे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे देखिए सिफेलिक वेन और बेसिलिक वेन, उसके बाद रेडियल वेन, ये सारी वेन आपको मोस्ट कॉमन जो जहाँ पे एडल्ट के लिए सबसे फेवरेबल साइट होती है जहाँ पे कैनुला इंसर्ट करने की, वो सबसे फेवरेबल साइट यही है कि यहाँ पे क्या किया जा रहा है, जो कि एंटीक्यूबिटल एरिया और फोर आर्म के ऊपर क्या किया जा रहा है, कैनुला इंसर्ट किया जाता है, और ये डोर्सल सरफेस है, ठीक है। सेकंड इमेज में जो डोर्सल सरफेस है उसमें देखिए सुपरफिशियल डोर्सल वेन है, ठीक है, डोर्सल वेनस आर्च है, ठीक है, बेसिलिक वेन है, ये सारी वेन, ये देखिए ये वाली वेन है, ये भी अच्छी वेन है कैनुला इंसर्ट करने के लिए, ठीक है। ये सारी वेन्स के अंदर हम क्या कर सकते हैं, कैनुला इंसर्ट कर सकते हैं। तो ये मोस्ट कॉमन इमेज है जो मैंने आपको यहाँ पे शो की है, जिनके अंदर मोस्ट कॉमनली एडल्ट के अंदर कैनुला फिक्स किया जाता है। I hope मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे कंटेंट आपको समझ में आ रहे होंगे। अगर किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। नेक्स्ट वन है, इन्फेंट्स के अंदर मोस्ट कॉमनली, ठीक है, स्काल्प की वेन मतलब सर की जो वेन है, स्काल्प की वेन और फिट मतलब लेग लोअर एक्सट्रीमिटीज की जो वेन है उनका यूज कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि बच्चों के अंदर क्या होता है बार बार कैनुला उसके इन्फिल्ट्रेट होने के चांसेस होते हैं, तो उनको प्रिवेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, स्काल्प के वेन को यूज कर सकते हैं, साथ के साथ हम यूज कर सकते हैं फिट की वेन है, ठीक है। ये फिट और स्काल्प दोनों सुटेबल साइट है इन्फेंट्स के लिए, छोटे छोटे बच्चों के लिए, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, जिस भी आर्म के अंदर हम इंसर्ट करने जा रहे हैं उस आर्म को हमें क्या करना है, क्लोजली पेशेंट की दोनों आर्म्स को, दोनों हाथों को हमें क्या करना है, सबसे पहले क्लोजली मॉनिटर करना है। क्लोजली मॉनिटर करके ये देखना है कि सबसे बेस्ट और सबसे कॉन्फिडेंस वाली आईवी वेन कौन सी है जिसमें हम, मतलब एक जो नर्सिंग ऑफिसर हम जब कैनुला इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है, या फिर एज ए हेल्थ केयर प्रोवाइडर हम क्या कर सकते हैं, कैनुला इंसर्ट कर रहे हैं, तो उस कंडीशन के अंदर क्या है कि जहाँ पे हमें कॉन्फिडेंस हो, ठीक है, तो ऐसा नहीं कि आपने एक हाथ देखा उसी में आप शुरू हो गए। हमें सबसे पहले पेशेंट के दोनों एक्सट्रीमिटीज मतलब दोनों आर्म्स को हमें क्या करना है, राइट एंड लेफ्ट आर्म को हमें क्या करना है, ऑब्जर्व करना है, क्लोजली ऑब्जर्व करके देखना है कि कौन सी आर्म है या कौन सी साइट है वो बहुत ही ज़्यादा सुटेबल है, ईजिली जहाँ पे कैनुला लग सकता है, पेशेंट को बार बार प्रिक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, उस साइट का हमें सबसे पहले यूज करना है, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, कोशिश ये करनी है हमें जब भी हम किसी पेशेंट को कैनुला इंसर्ट कर रहे हैं तो उस कंडीशन के अंदर हमें कोशिश ये करनी है कि हम कैनुला, मान लीजिए मान लीजिए ये किसी पेशेंट का हाथ बना देते हैं अपन, इसको हाथ मान लेते हैं अपन, ठीक है, ये हाथ है किसी पेशेंट का। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें ये देखना है, हमें ये करना है कि हम यहाँ से शुरू करेंगे, मतलब डिस्टल पार्ट से। ऐसा नहीं कि आपने आपने देखा कि वेन अच्छी दिख रही है एंटीक्यूबिटल पे, सबसे पहले आपने कैनुला इंसर्ट कर दिया, वहाँ पे आपने वेन को काउंटर कर दिया, इन्फिल्ट्रेट कर दिया। अब अगर आपने मान लीजिए यहाँ पे एंटीक्यूबिटल वेन्स को अगर आपने काउंटर कर दिया है तो उस कंडीशन के अंदर क्या होगा, अगर आप नीचे की वेन के अंदर कैनुला लगाते हैं तो वहां से आपका जो फ्लूइड है वो सराउंडिंग कंपार्टमेंट्स के अंदर, ठीक है, वो पर्टिकुलर बॉडी की वेनस वेनस सप्लाई में नहीं जा करके कंपार्टमेंट सिंड्रोम कंपार्टमेंट में जाएगा और वहां पे क्या करेगा, जो इंटरस्टिशियल स्पेस है वहां चला जाएगा और वहां पे जाकर के क्या कर देगा, टिश्यू एडिमा कोज करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि ऊपर जो मेन वेन थी जो पूरा फ्लूइड ऊपर लेके जा रही थी वो वेन क्या हो गई है, आपने पहले से काउंटर करी। तो इसलिए जब भी हम किसी पेशेंट को कैनुला इंसर्ट कर रहे हैं तो उस कंडीशन के अंदर हमें डिस्टिल से शुरू होना है, ठीक है, यहाँ से, ठीक है, पामर आर्च यहाँ से देखना है। उसके बाद हम देखेंगे फोर आर्म पे, फोर आर्म पे भी हमें नहीं मिल रहा है तब जाएंगे हम एंटीक्यूबिटल फोसा के ऊपर, तभी जाकर के हमें वहाँ पे कैनुला लगाना है। ऐसा नहीं कि डायरेक्टली जाके सबसे पहले एंटीक्यूबिटल, क्योंकि वहाँ सबसे मोटी वेन दिखेंगे आपको, ठीक है, तो वो कभी नहीं करना है। अगर आप ऐसा कर देते हो, मान लीजिए आपको नहीं मिली हो साथ के अंदर आपने एंटीक्यूबिटल में लगा दिया, क्या आप कुछ समय के बाद आपका जो कैनुला था वो क्या हो गया, आपका इन्फिल्ट्रेट हो गया। अब आपको क्या करना है, अगर इन्फिल्ट्रेशन red line red line के अंदर जो पॉइंट लिखा गया उसमें यही बताया गया है, मान लीजिए एंटीक्यूबिटल एंटीक्यूबिटल एरिया की जो वेन थी वो क्या हो गई है, काउंटर हो गई है, पंचर हो गई है, ठीक है, इन्फिल्ट्रेशन वहाँ पे हो चुका है। तो अब उसी हाथ की मान लीजिए एंटी, मेरा ये हाथ है, एंटीक्यूबिटल फोसा की वेन थी वो क्या हो गई है, काउंटर हो गई। तो अब मुझे यहाँ की वेन्स के अंदर या यहाँ की वेन्स के अंदर कैनुला इंसर्ट नहीं करना है। अगर कैनुला इंसर्ट करेंगे तो टिश्यू वो एडिमा होने के चांसेज होते हैं। तो हमें क्या करना है, अब अगर मान लीजिए एंटीक्यूबिटल की वेन पंचर हो गई तो हमें अब दूसरे हाथ, दूसरी साइड का ही सिलेक्शन करना है उस पर्टिकुलर। नॉर्मली यही बताया गया था कि शुरू हमें डिस्टल से करना है, डिस्टल पे अच्छी नहीं है, थोड़ा ऊपर फोरआर्म पे देखो, फोरआर्म पे नहीं है, देन आप देखो एंटीक्यूबिटल एरियाज के ऊपर देखो, एंटीक्यूबिटल एरिया में आपने लगाया, उसके बाद आपका कैनुला क्या कर गया, इन्फिल्ट्रेट कर गया, इन्फिल्ट्रेट कर गया। अब आप नीचे के पार्ट के अंदर कैनुला नहीं लगाओगे, अगर लगाओगे तो वहां पे टिश्यू एडिमा होगा। यही इस रेड लाइन के अंदर जो पॉइंट है उसमें बताया गया है, ठीक है। आई होप समझना, नोट करना, कोई भी डाउट है मुझसे पूछ लेना प्लीज कमेंट सेक्शन। जब भी हम किसी पेशेंट को कैनुला लगाने जा रहे हैं, ठीक है, जब भी हम किसी पेशेंट को कैनुला लगा जा, लगाने जा रहे हैं तो उस, उस कंडीशन के अंदर हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें पेशेंट के डोमिनेंट हैंड को सेलेक्ट करना है। डोमिनेंट हैंड को क्या करना है, पूछना है कि पेशेंट किस हैंड से फंक्शन करता है, किस हैंड से काम ज़्यादा करता है। तो हमें कभी भी कैनुला डोमिनेंट हैंड के अंदर नहीं लगाना है, सबसे पहले हमें नॉन डोमिनेंट हैंड को यूज़ करना है, ठीक है। उसके बाद ही अगर मान लीजिए नहीं मिल रही है तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो हम डोमिनेंट हैंड का यूज कर सकते हैं। जो भी venupuncture की जो साइट होगी वो सबसे पहले नॉन डोमिनेंट हैंड की होगी, उसके बाद अगर नहीं मिल रही है नॉन डोमिनेंट में तब जा करके हम वहाँ पे डोमिनेंट हैंड का यूज कर सकते हैं। तो हमें ऐसा नहीं है कि जाते ही पेशेंट पूछेंगे कि आप किस हाथ से ज़्यादा काम करते हैं, ठीक है, आपका डोमिनेंट हैंड कौन सा है, ठीक है, पेशेंट बोलेगा राइट और आपने राइट में ही कैनुला लगा दिया तो पेशेंट की जो एक्टिविटीज़ है वो बहुत ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्ट हो जाएगी, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा एनजीएस फील करेगा। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हमें क्या करना होगा कि हम पेशेंट के नॉन डोमिनेंट हैंड का सिलेक्शन सबसे पहले करेंगे, उसमें जा उस सबसे पहले उसमें when venupuncture जो भी इस पर्टिकुलर साइट होगी उस साइट को ढूंढेंगे, उसके बाद हम उसके अंदर क्या करेंगे, वेन जो भी कैनुला है उसको इंसर्ट करेंगे। मतलब यहाँ पे इस पॉइंट का कहने का मतलब यही है कि जब भी आप किसी पेशेंट के अंदर कैनुला इंसर्ट कर रहे हो तो आप पेशेंट के अंदर सबसे पहले नॉन डोमिनेंट हैंड के अंदर कैनुला इंसर्ट कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट वन पॉइंट ये कहता है कि जब भी मान लीजिए आपकी जो आपने क्या किया हुआ है डिस्टल पोर्शन के ऊपर या फोर आर्म के ऊपर आपने क्या किया हुआ है किसी पेशेंट के, देखिए समझाता हूँ मैं आपको डायग्राम के थ्रू। ये कोई हाथ है पेशेंट का, ये हाथ है, ठीक है, ये हाथ बना दिया हमने, इतना अच्छा तो नहीं बनाया बट फिर भी कोशिश की है, ठीक है। अगर मान लीजिए ये एल्बो जॉइंट हो गया यहाँ पे, ये एल्बो जॉइंट यहाँ से और शुरू हो रहा है, मान लेते हैं इसको एल्बो जॉइंट मान लेते हैं, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई आपने डिस्टिल के अंदर यहाँ पे कैनुला आपने लगा रखा है, फोर आर्म पे आपने कैनुला लगा रखा है और आपने क्या किया, इस हैंड को फ्लेक्शन कर दिया, ठीक है, फ्लेक्शन, ये मूवमेंट आपने इसमें करवा दी, फ्लेक्शन कर दिया। फ्लेक्शन करने से क्या होगा, यहाँ की जो पर्टिकुलर वेन्स थी वो क्या होंगी, ब्लॉक हो गई। ब्लॉक कैसे हुई, क्योंकि जैसे ही मान लीजिए मेरे इस हाथ पे अगर कैनुला लगा हुआ है, मैंने इसको इस तरह से मोड़ लिया है तो क्या होगा, यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन कोज हो गया। ऑब्स्ट्रक्शन कोज होने से क्या होगा, अगर ऑब्स्ट्रक्शन कोज होगा उससे क्या होगा कि वो जो पर्टिकुलर फ्लूइड है वो भी चलना बंद हो जाएगा, जो फ्लूइड फ्लो रेट है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाएगी, फ्लूइड है वो आगे की तरफ नहीं जाएगा, क्योंकि एंटीक्यूबिटल वेन्स थी वो उन्होंने क्या किया, वो, वो क्या हो गई, फोल्ड हो गई, ब्लॉक हो गई है, जिस वजह से क्या होगा वहाँ पे टिश्यू एडिमा होने के चांसेस होते हैं। हो सकता है वहाँ पे अगर बार बार इन्फिल्ट्रेशन होगा और थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस के रिस्क भी वहाँ पे ईजिली बन जाते हैं। इन्फिल्ट्रेशन हो सकता है, साथ के साथ है लीड्स टू द थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस, क्योंकि वहाँ पे ब्लॉक होगा तो टिश्यू जो फ्लूइड है वो ग्रेविटी के साथ आए जा रहा है, आए जा रहा है, तो उससे क्या होगा, इन्फिल्ट्रेशन अकर होगा, पर्टिकुलर साइड पे इन्फिल्ट्रेशन अकर होगा, और इन्फिल्ट्रेशन होने के बाद क्या हो जाएगा वहाँ पे हो सकता है रिस्क ऑफ थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस भी डेवलप हो सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमें ये देखना है, हमें ध्यान रखना है जिस हाथ के ऊपर, जिस हाथ में या जिस भी एक्सट्रीमिटीज़ के अंदर पेशेंट के अंदर कैनुला लगा हुआ है, IV cannula लगा हुआ है, उस IV cannula वाली साइड से हमें कभी भी ब्लड प्रेशर है वो नहीं लेना है, क्योंकि वहाँ पर वही सेम इन्फिल्ट्रेशन होने के चांसेस हो सकते हैं, ठीक है। तो ब्लड जिस, जिस भी हाथ के अंदर IV लाइन लगी हुई है उस IV लाइन से, उस हाथ से हमें क्या नहीं लेना है, ब्लड जो ब्लड प्रेशर है वो नहीं लेना है। नेक्स्ट वन है venupuncture की साइट, जैसे कि यहाँ पर आप इस इमेज में देख सकते हैं ये venupuncture की क्या है, साइट है। यहाँ पे जो दिखाई जा रही है वो क्या है, venupuncture की साइट है। ये पर्टिकुलर जहाँ पे देखिए नीडल डिवाइस यूज की जा रही है, नीडल लेस डिवाइस नहीं है, ठीक है, नीडल लेस, नीडल लेस नहीं है, नीडल यूज की जा रही है, venupuncture की साइट है। अगर यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, अगर आप यहाँ पर कोई भी कैनुला अटैच कर रहे हो, लगा रहे हो पेशेंट को, तो यहाँ पर उसके बाद आप कोई भी रिस्ट्रेन, मतलब आप अगर किसी, आपको किसी पेशेंट को रिस्ट्रेन करना है, बांधना है, ठीक है, तो उस समय हमें नहीं, क्या नहीं करना है, उस समय हमें ध्यान रखना है कि कैनुला के ऊपर नहीं बांधना है, रिस्ट्रेन कैनुला के ऊपर अप्लाई नहीं होना चाहिए। रिस्ट्रेन का यहाँ पे मैं आपको एक पॉइंट बताना चाहूँगा कि जब भी आप किसी पेशेंट को, किसी वायलेंट पेशेंट को अगर हमें रिस्ट्रेन करने की ज़रूरत पड़ रही है, तो हमें हर बार पेश-, हर बार हेल्थ केयर प्रोवाइडर, जो भी कंसल्टेंट हेल्थ केयर प्रोवाइडर है उस पर्टिकुलर पेशेंट का, उससे हमें रिस्ट्रेन करने के लिए हर बार नए ऑर्डर लेके आने हैं। ऐसा नहीं है कि पेशेंट जो डॉक्टर थे वो सुबह आके लिख के गए थे कि रिस्ट्रेन फॉर रिस्ट्रेन लिख के चले गए, तो इसका मतलब ये नहीं कि पूरे दिन हम पेशेंट को बांध के रखेंगे, नहीं, जब भी ज़रूरत है तब हमें बांधना है, लेकिन हर बार हमें नया ऑर्डर लेकर के आना है। ऐसा नहीं कि हाँ सर ने लिखा हुआ है ठीक है बांध दो, अगर ये थोड़ा सा भी शैतानियाँ कर रहा है तो इसको बांध दो, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। हर बार जब भी आप किसी पेशेंट को रिस्ट्रेन कर रहे हो, आप हर बार एक नया ऑर्डर, नया प्रिस्क्रिप्शन लेकर के आओगे रिस्ट्रेन करने का, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस इस पॉइंट के ऊपर बहुत बार एम्स वगैरह ने क्वेश्चन पूछे, बहुत सारे नर्सिंग ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन के अंदर ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है।
बच्चों के अंदर क्या होता है, नॉर्मली क्या होता है, बच्चे अपने हाथ को सीधा नहीं रख पाते। मान लीजिए कोई एडल्ट पेशेंट को तो हम कह देंगे कि सर आप अपने हाथ को सीधा रखिए या मैडम आप अपने हाथ को सीधा रखिए, ताकि जो भी हमारी IV फ्लूइड सॉल्यूशन है वो चलता रहे, ठीक है, उसकी फ्लो रेट है वो डिस्टर्ब ना हो। लेकिन बच्चों के अंदर आप समझा नहीं पाओगे, इसलिए हमें क्या कर सकते हैं, हम आर्म बोर्ड का यूज कर सकते हैं। अब आर्म बोर्ड क्या होता है, आर्म बोर्ड क्या होता है, ठीक है, आर्म बोर्ड के अंदर क्या होता है, मान लीजिए ये किसी बच्चे की आर्म है, ठीक है, हम क्या करेंगे, इस आर्म के ऊपर कोई भी गत्ते से या किसी भी वुडन स्टिक वगैरह का यूज करके हम क्या लगा देंगे, इसके ऊपर इसके नीचे सपोर्ट लगाएंगे, साथ के साथ इसके ऊपर हम क्या कर देंगे, बैंडेज अप्लाई कर देंगे, जिससे जो भी पर्टिकुलर चाइल्ड है वो क्या नहीं कर पाएगा, वो इस हाथ को बेंट नहीं कर पाएगा। बेंड नहीं करेगा तो क्या होगा, हमारा जो भी पर्टिकुलर सॉल्यूशन है वो अपनी पर्टिकुलर रेट से चलता रहेगा। नेक्स्ट वन है site should be avoided for venupuncture. Vein puncture की ऐसी कौन कौन सी साइट्स होती है जिनको हमें क्या करना है, अवॉइड करना है, ठीक है। कुछ ऐसी साइट्स होती है साइट्स होती है हमारी बॉडी के अंदर जिनको जिनके ऊपर हमें venupuncture नहीं करना है। तो फर्स्ट वन है एडिमिएटस एक्सट्रीमिटीज। अगर किसी एक्सट्रीमिटीज के अंदर किसी किसी भी रीजन की वजह से कोई भी एडिमा हो रखा है, स्वेलिंग आ रखी है, ठीक है, तो वहां पर हमें कभी भी आईवी लाइन इंसर्ट नहीं करनी है, आईवी वेन पंचर नहीं, इंट्रावीनस फ्लूइड लगाने के लिए हमें वेन को पंचर नहीं करना है, क्योंकि वो ऑलरेडी एडिमेटस है, वहां पे आपको वेन्स दिखेंगी भी नहीं प्रॉपरली, ठीक है। कोई वीक, ट्रोमेटाइज है या पैरालाइज्ड आर्म, ध्यान रखना पैरालाइज्ड आर्म के अंदर भी ब्लड फ्लो है वो प्रॉपर प्रेशर के साथ नहीं हो पाता है, ठीक है, वेनस रिटर्न पूरा कंप्लीटली प्रॉपर वेनस रिटर्न नहीं होता, तो इस वजह से वहाँ पे क्या होता है, स्वेलिंग आपको हमेशा मिलेगी, ठीक है। अगर मान लीजिए पेशेंट ने उसको एक डिपेंडेंट पोजीशन के अंदर रखा है तो वहाँ पे क्या होगा, जो ब्लड है उसका फ्लो ऊपर की तरफ नहीं हो पाता, वेनस रिटर्न प्रॉपर नहीं होगा, और वेनस रिटर्न अगर प्रॉपर नहीं होगा तो वहाँ पे एडिमेटस कंडीशन मिल सकती है। या कोई हाथ है, फ्रैक्चर हाथ है, आप उसी हाथ के अंदर क्या करने में लगे हुए हो, IV cannula लगाने में लगे हुए हो, ऐसा कभी नहीं करना है। कोई वीक आर्म है, ट्रॉमेटिक, कोई भी चोट लगी हुई है उस आर्म के अंदर, या पैरालाइज्ड है उस आर्म में हमें कभी भी क्या नहीं करना है, क्या कभी भी हमें नहीं करना है, कैनुला इंसर्ट नहीं करना है। मान लीजिए किसी फीमेल पेशेंट की मैस्टेक्टमी हो रखी है, तो जिस साइड की मैस्टेक्टमी हुई है उस साइड के ऊपर हमें कभी भी क्या नहीं करना है, कैनुला इंसर्ट नहीं करना है। क्यों नहीं करना है, क्योंकि अगर आप उस साइड पे करोगे और आप उस पर्टिकुलर साइड से क्या कर रहे हो, फ्लूइड दोगे, तो क्या होगे, वहाँ के आसपास जो मैस्टेक्टोमी के आसपास के जो लिम्फेटिक एरियाज थे, ठीक है, उन एरियाज में क्या लिम्फेटिक एडिमा होने के चांसेज हैं, ठीक है, तो जिससे क्या हो सकता है, पेन बढ़ सकता है। जो भी पर्टिकुलर पेशेंट है आपका, उसका सर्जरी के बाद वो पेन है वो काफ़ी सीवियर हो सकता है। नेक्स्ट हमारा इन्फेक्टेड स्किन। मान लीजिए स्किन के ऊपर कोई भी एलर्जिक रिएक्शन है या कोई भी इन्फेक्टेड स्किन डिजीज है, उस साइट के ऊपर हमें कभी भी वेन पंचर नहीं करनी है, क्योंकि वो इन्फेक्शन हो सकता है।
प्रिक करने से ही venupuncture साइट के थ्रू बॉडी के अंदर इंसर्ट हो जाए और काफ़ी सीवियर कॉम्प्लिकेशंस हमें देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट वन है, कोई डायलिसिस या कोई भी किडनी का पेशेंट है, सीकेडी है, क्रोनिक किडनी डिजीज़ है, अक्यूट किडनी डिजीज़ है, ठीक है, कि रीनल फेलियर है, उस कंडीशन के अंदर क्या होता है, नॉर्मली हम डायलिसिस करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, फोर आर्म का यूज करते हैं फिस्टुला एवी आर्टीरियोवेनस आर्टीरियोवेनस फिस्टुला बनाने के लिए या शंट एस्टेब्लिश करने के लिए हम फोर आर्म का मोस्ट कॉमनली यूज किया जाता है। तो हमें क्या करना है, जिस आर्म के ऊपर आर्टीरियोवेनस फिस्टुला या शंट बना हुआ है उस आर्म का कभी भी venupuncture के लिए यूज नहीं करना है, क्योंकि वहाँ से डायलिसिस की साइट है, कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। तो ये सारी वो साइट्स हैं जहाँ पे हमें venupuncture नहीं करना है। आई होप आप सबको समझ में आया होगा। प्लीज़ अगर किसी को कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। नेक्स्ट वन है, in an adult the most frequently used site for insertion of IV cannula or needle are vein of forearm because the bone of forearm act as a natural support and splint. बिल्कुल ठीक है, इसमें ये इस पॉइंट में ये बताया गया है, इस इमेज में आप देखिए कि नॉर्मली एडल्ट में क्या किया जाता है, फोर आर्म के ऊपर कैनुला लगाया जाता है। फोर आर्म जो भी पर्टिकुलर यहाँ पे जो आप देख रहे हो फोर आर्म पे कैनुला लगाया जा रहा है, ठीक है। तो फोर आर्म पे कैनुला लगाने का मेन पर्पज या मेन मोटिव क्या होता है, इसमें क्या होता है, यहाँ की जो रेडियस और अल्ना वेन होती है ना, जो रेडियस अल्ना बोन होती है, ठीक है, वो बोन क्या करती है, नेचुरल स्प्लिंट और नेचुरल सपोर्ट का काम करती है, ठीक है, जिससे जो भी पर्टिकुलर वेन है या जो भी पर्टिकुलर एडल्ट है वो क्या नहीं करेगा, उसको ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं, ठीक है। इसलिए हम क्या करते हैं, वेन जो वेन जहाँ पे हम वेन IV cannula इंसर्ट कर रहे हैं वहाँ पे हमें क्या चाहिए, सपोर्ट चाहिए, ठीक है। तो सपोर्ट चाहिए क्यों चाहिए, ताकि बार बार वो कैनुला इन्फिल्ट्रेट ना हो सके, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रेडियस और अल्ना जो बोन है वो काफ़ी लंबी बोन होती है, लॉन्ग बोन्स होती है, और इन बोन्स का क्या होता है, पूरा सपोर्ट होता है फोर आर्म के ऊपर, और फोर आर्म के ऊपर जो भी वेन्स होती हैं उनमें हम इजीली कैनुला लगा सकते हैं। साथ के साथ ये कैनुला काफ़ी लंबी ड्यूरेशन तक, जो भी पर्टिकुलर ड्यूरेशन होती है कैनुला को रखने की, ठीक है, 48 टू 72 आवर्स जो कैनुला को रखने की जो ड्यूरेशन होती है उस ड्यूरेशन तक आपका जो कैनुला है वो ईजिली फंक्शन कर सकता है, ठीक है। तो इसीलिए मोस्ट कॉमनली एडल्ट के अंदर जो कैनुला है वो फोर आर्म के ऊपर इंसर्ट किया जाता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछ सकते हैं एग्जाम में कि most common IV puncture site for adult. <coughs> आज की क्लास में इतना ही। आई होप मेरे द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे कंटेंट आपकी नर्सिंग ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन में आपकी हेल्प कर रहे होंगे। Please like, share and subscribe. Thank you so much.